वल्कम तू सेंटे स्टडी पिछले वीडियो में हमने डियू बीट एंट्रेंस कोशन पेपर जो 2022 में हुआ है उसके 50 कोशन पहले पार्ट में हमने कवर कर लिये थे अब हमें आगे के 50 कोशन सॉल्फ करने तो आई ये स्टार्ट करते हैं हम कोशन नमबर 31 से 20 कोशन हमारे जो थे 10 पैसिज के और 10 इंगलिश के पैसिज और 10 हिंदी के पैसिज के तो 30 हमने जनरल कोशन सॉल्फ किये थे तो अब ये 31 से स्टार्ट है यानि कि आपका कोशन नमबर ये 51 हो जाएगा To which region is the दोचाला and चोचाला style of temple architecture related मंदिर इस्था पे ते कला की दोचाला और चोचाला शेली का संबंद किस छेतर से है पहला उप्षन है राजिस्थान, उडिसा, बेंगाल या तमिलनाडू तो दोस्तो ये है आपका उप्षन नमबर थर्ड बेंगाल इसको 16 सेंचुरी में बनाए गए थे, 16 सेंचुरी में और ये इसको रूफ के structure मतलब जो आपका रूफ का structure होता है वो उसमें specialty थी इसके अंदर, रूफ के structure में अब बढ़ते हैं क्वेशन नमबर 32 की दरफ पहला अप्षन है, strong build, strong fortified city for guard troop to protect the stock of food grain obtained from the agriculture for the stay and entertainment of foreign merchant या place of keeping prisoners हिंदी में पढ़ लेते हैं दिल्ली सल्तनत काल में गएरिसन नगर किस उदेशे के लिए बनाए गए गए थे और ये चार उप्षन अपके समने हैं दोस्तो तो दोस्तो इसका जो सही उप्षन होगा वो उप्षन नमबर 1 हो जाएगा यानि कि जो पहला है कि strong fortified city for guard troop सिर्फ इसके लिए बना गए थे और ये जो बनाए गए थे 13 century के अंदर बनाए गए थे 13th century गिंदर जिसमें आपके अलाउद्दीन खिलजी थे अब बढ़ते हैं कोईशन नमबर 33 की दरफ identify the correct statement या statements यही कथन या कथनों की पहचान करें सही कथन या कथनों की पहचान करें और ये चार ओप्षन आपको दिये गए हैं when all adults are given to right to what it is called universal adult franchise representative democracy is where people do not elect their representative यानि कि इसका मतलब यह हुआ कि यहां पर हमें पहला हमें correct statement बतानी है तो when all adults are given to right to what it is called universal adult franchise तो दोस्तों पहला statement विल्कुल ठीक है जब कोई vote डालने के लाइक होजाता है यानि कि adult होजाता है तो उसको adult universal adult franchise कहा जाता है दोसरे option में देखते हैं representative democracy is where people do not elect their representative तो democracy तो वही होता है जो लोगों की द्वारा चुनी हुई सरकार होती है और यहां पर कहरा है do not तो do not ना होके यहां पर अगर do होता तो यह statement ही गुजाती है तो यह statement तो आपकी घलत हो गई monarchy is a form of government where ultimate power of government is wasted in a king or queen who is answerable to the people तो दोस्तो यहां पर है कि answerable होता है people में जबकि monarchy में ऐसा नहीं होता है monarchy ऐसा system है जिसमें राजा ही सब कुछ होता है और वो किसी के लिए किसी का भी answer मतलब वो नहीं करना चाहेगा तो वो नहीं करेगा answerable नहीं होता है वो तो यह statement भी हाँ पर गलत है और चौथे statement जो है वो भी आपकी हाँ गलत है in democracy government is not accountable and answerable in the people दोस्तो डेमोक्रेसी तो government ऐसी होती है जिसमें जो government होती है उसको answer करना पड़ता यानि कि answerable होती है यहाँ पर कह रखा है not तो यह statement भी गलत हो गई तो पहली statement आपकी ठीक थी question number 34 में चलते हैं आप a particular area from which all voters choose the representative is called union territory state, block या constituency वेश हेत्र जहां से मददाता अपना प्रतिनिजी कहलाता है केंदर शाथित प्रदेश राज्य, block या निर्वाची तो दोस्तों वो कहलाता है निर्वाची यानि के constituency, option number 4 इसका simple सा आपका answer हो जाएगा अब बढ़ेंगे में 35 में, meaning of right to world right to freedom of religion is या आर freedom of conscience and free profession practice and propagation of religion बिल्कुल सही दोस्तों या वाला आपका पहला statement आपका बिल्कुल ठीक हो गया यानि के किसी भी freedom होगी, आपकी कोई भी religion की practice करने की या प्रोफेशन की और freedom to manage religious affairs ये भी ठीक है आपका freedom to pay tax for promotion of religion दोस्तों ये भी ठीक है आपका और आपका freedom to attend religious instruction और वरक्षिप in certain educational institution तो बिल्कुल जैसे बहुत सारे religious institutions बनाय जाते हैं जहाँ पर religious की पड़ाय होती है तो वहाँ पर freedom है कोई भी जा सकता है तो इसके चारोई option ठीक है इसकी चारोई statement ठीक होने की कारण इसका option number 4 ठीक हो जाएगा जिसमें हमें बोला गया only 1, 2, 3, 4 यानिके चारोई statement यहाँ पर correct हो जानी है अब बढ़ेंगे हम question number 36 की तरफ 36 में बोला गया consider the following statement and state which of the statement is are true statement first है political theory make us aware of systematic thinking about justice or equality statement 2 है आपकी political theory help us to refine our views and to reason in an informed manner in a public interest राजनितिक सिद्धान्त हमें निया या समानता के बारे में सुववस्तित सोच से अवगत कराते हैं और दूसरी statement आपकी राजनितिक सिद्धान्त हमें अपने विचारों को प्रिश्कृत करने में और सावजिनिक हित्में सुविग तरीके से तर्क वितर्क कर सकने में मदद करते हैं तो कौन सी statement इसमें ठीक है हमें ये बताना दोस्तों तो दोस्तों इसमें दोने statement ठीक है statement 1 और statement 2 तो option number 2 इसका correct option हो जाएगा अब बढ़ेंगे हम question number 37 के दरफ question number 37 में ये बोला गया है चार option आपके सामने ये हैं हिंदी में पढ़ते हैं ब्रिटिश काल में भारत के नक्षे को तेयार करने का कारिये Robert Clive ने किसे सोपा पहला option है आपका James Princip, James Reynolds, David Cameron ये David Ark तो दोस्तों इसका जो सही option है वो आपका David Reynolds को ये काम सोपा गया था और यहां पर जो आपका है James Principe जो है ये बहुत important है आपके paper point of view के लिए पहला option क्योंकि James Principe ने 1838 के अंदर ब्रामी और ख्रोष्टी जो भाशा है उस लीपी को इन्होंने पढ़ा था कौन-कौन सी? ब्रामी एंड ख्रोष्टी ये दो लेंग्वेज इन्होंने दो लीपी को इन्होंने 1838 में पढ़ा था डैविट कैमरन जो है ये UK के PM रहे हैं UK PM हैं और डैविट आर्ग जो है ये प्यानिस्ट से यानिके अब बढ़ेंगे हम कौशन नंबर 38 के तरफ कौशन नंबर 38 में बोल गया है टो दोस्तों अगर आपको इसके बारे हम है कि जोब की खेती कहां पर होती है तो आप इसका ओप्षन बिलकुल असानी से मिला पाएंगे आपको मालूम है कि जोब की खेती North East India में होती है तो यानि कि एका तो पहला ही है एका तो आपका पहला ही मिल जा रहा है अब एका पहला किस-किस option में है एका third तो option number third गलत हो जाएगा और option number four गलत हो जाएगा अब दो option मचेंगे आपके पास option number one और option number two एका first एका first अब रोका जो है या मिलपा या लदांग अगर आप मेंसे इसको अगर आपको इन मेंसे कोई एक भी पता है तो आप इसका असानी से बता पाएंगे जैसे रोका जो होता है वो होती है आपकी रोका जो होती है वो ब्राजील की होती है रोका होती है ब्राजील की यानि के बी का हो जाएगा आपका fourth और सी का हो जाएगा आपका third मिलपा हो जाएगा आपका मेक्सिको और लदांग जो हो जाएगा वो आपका हो जाएगा मलेशिया तो यानि A का 1st, B का 4th, C का 3rd and D का 2 और ये मिल पारा आपका option number second में तो option number second इसका ठीक हो जाएगा question number 39 में in the context of South America what is called fazenda दक्षिन अमेरिका के संदर में fazenda किसे कहते हैं तो दोस्तों fazenda जो है ये एक South America में coffee को कहते हैं जिसे हम kahwa कहते हैं तो इसका जो correct option है वो आपका option number one ही हो जाएगा coffee ये kahwa plantation in Brazil Brazil में ये coffee जो होती है उसको South America में आपका fazenda नाम दिया जाता है बढ़ेंगे question number 40 की तरफ in the context of Charbagh style of Mughal architecture which of the following statements is or are true अब चार बाग style of चार बाग की बात कर रहे हैं तो चार बाग जो है आपका located in Kashmir बिल्कुल ठीक है कि ये कश्मीर में है चार बाग आपका कश्मीर में भी उस्तित से it is divided into four equal parts तो बिल्कुल ठीक है कि ये चार पार्ट में divided हुआगा है it starts at the time of शाजहां तो ये गलत है दोस्तों शाजहां जागे time नहीं हुआ था तो आपका इसमें सीधा सीधा पहले और दूसरी statement ही हो जाएगी यानि का option number one इसका correct हो जाएगा दोस्तों अगर आपने पिछले 50 question नहीं देखे हैं जो हमने part one में cover किये हैं तो उसका link आपको हमारे हाँ description box में वीडियो को description box में मिल जाएगा तो पहले आप वो 50 question भी आप जरूर देख ले और अगर आप हमारे channel पर नहीं है तो please आप हमारे channel को subscribe करना ना भूले अब बढ़ेंगे question number 41 में word and their meaning given blow match करना है में list 1 से list 2 को flattery, modestly, grinning, appealing, unlined तो दोस्तों जो flattery जो है यहाँ पर flattery का मतलब होता है सबसे पहले हम यह जाल लेते हैं flattery का मतलब होता है चाप लूसी क्या मतलब होता है चाप लूसी करना modestly का मतलब होता है humbleness और humbleness आपका मिल पारा है सिर्फ एक यह option में यानि के B का जो हो जाएगा यह हो जाएगा आपका से first humble way और granting जो है C में वो होता है घुर घुराना और appealing का मतलब होता है attractive attractive आपको मिल पारा appealing का मतलब हो गया आपका attractive तो सीधा सा आपके पास जो option आगया D का हो गया fourth आप option में देख लेते हैं यहाँ से option हम eliminate कर लेंगे D का 4 D का 4 सिर्फ दोस्तों A की option में option number 2 तो इसका option number 2 correct हो जाएगा एक थर्ड एक थर्ड मतलब flattery है आपका insist insincere praise modestly आपका मैंने बदाए दिया granting जो होगा वो आपका हो जाएगा fifth और E का जो बचा है वो आपका हो जाएगा E का हो जाएगा second यानिके anxiety तो यह इसके meaning हो जाएगे अब बढ़ेंगे question number 42 में choose the correct sequence from the sentence given below दोस्तो यह एक sentence दिया हुआ है और इसको हमें बताना है यानिके correct करना है heard it came whispering from and even the horse bending the spring of the style swing rocking horse his wooden champion या second option में question में कहा गया है उचित मिलान करें डॉक्टर सलीम अली राहूल सांक्रियातन प्रेम चंद माखलनाल चतुरवेदी और जगदीश चंद्र माथुर दोस्तो यह important question है आपके paper के लिए सबसे पहले हम यह जालने थे कि डॉक्टर सलीम जो है अली वो यह जो है famous थे दोस्तो किस चीज के लिए यह famous थे आपके fall of sparrow के लिए यानि कि इनको birdman के नाम भी दिया जाता है तो fall of sparrow जो है आपका एक book है इनकी तो option number a का हो जाएगा आपका third डॉक्टर सलीम अली को birdman of India भी कह जाता है bird man of India यह आप याद रखेंगे और उसके बाद जो b है राहुल संक्रियाद इन्होंने यह महापंडित है महापंडित और प्रेम चन जो है c इन्होंने लिखा है कायकल्प और c का हो जाएगा आपका फोर और माखलनाल चतुरवेदी जो है d इन्होंने लिखा है टैदी और कोकिला और जगदीश चंद्रमाथूर जो है इन्होंने लिखा है कोणा option number second तो यह इसके correct option हो जाएगे और यह option आपको मिल पा रहे है option number third में option number third इसका correct हो जाएगा दोस्तो अच्छा थोड़ी सी information ले ले लेते हैं प्रेमचंद जो है हिंदी के ही नहीं बलके उर्दू के भी बहुत अच्छे लिखने वाले थे और इनका एक उर्दू का famous है जिसका नाम है गोदान जो उर्दू में लिखा गया था गोदान अच्छा प्रेमचंद का जो जनम हुआ था वो वारा नसी के लंभी गाउं में हुआ था वारा नसी के लंभी गाउं 31 जुलाई 1880 को और आग अक्तूबर 1936 को इनकी मोत हो गई थी मिर्ती हो गई थी तो यह आप information इस question में add up के तोर पे याद रखेंगे बढ़ेंगे question number 44 में अप निमलिकित में से निनिर्मेश शब्द का सही अर्थ क्या है जिसे किसी चीज़ की इच्छा ना हो चिंता रही नियम से चलने वाला या बिना पलक जपकाए तो दोस्तो निनिर्मेश का मतलब होता है बिना पलक जपकाए option number 4 इसका सही हो जाएगा अब बढ़ेंगे question number 45 में what would be the conjunctive word महा प्लस उर्मी महुर्मी अब ये कैसे लिखा जाएगा तो ये लिखा जाएगा आपका महुर्मी का मतलब क्या हो जाता है दोस्तो महुर्मी का मतलब होता है C और इसका जो correct option है option number 2 है ये मतलब होता है इसका C या समूंदर अब बढ़ेंगे question number 46 में what will be the दाल ले पृतियान पैड औफ परी परी प्लस ये कले पृतियान पत क्या होगा तो दोस्तो इसका जो सही option है पहला ही option correct है अब बढ़ेंगे question number 47 की तरफ which of the following is true about the Indian उर्दू नोबलिस्ट and short story writing इसमा चुकता ही he was awarded by Padam Shri by the government of India in 1976 दोस्तो पहली statement बिलकुल ठीक है इनको Padam Shri मिला था 1976 में यानि कि ये statement आपके बिलकुल ठीक है due to his story Lifa he was also sued अगले ये ये गलत है he also received the Nehru Award ने ये भी गलत है Nehru Award नहीं मिला उनको सोवेत भूमी में इसमा चुकता ही was born on 1915 and in the city of Aligaad उत्तरपरदेश तो दोस्तो ये statement भी गलत है क्योंकि उनका जनम 21 अगस 1915 को तो हुआ था लेकिन अलिगड में नहीं हुआ था तो फिर का हुआ था तो हुआ था उनका बदायू में UP के बदायू में हुआ था उनका जनम तो सिर्फ पहली statement ठीक है यानि कि option number 1 इसका दोस्तों correct हो जाएगा option number 1 यानि कि only statement 1 is the right option 48 अब चलेंगे हम question number 48 की तरफ which of the following stories is not of सादत हसन मंटू सादत हसन मंटू ने कौन से story नहीं लिखी है या उनकी कौन से story नहीं है पहला है तोबा चेक चन ठंडा गोश भर्दो काली शलवार तो दोस्तों यहाँ पर जो है भर्दो जो है option number 3 यानि के यह वली इन्हों ने नहीं लिखी है बाकि तोबा चेक चन ठंडा गोश और काली शलवार जो है इन्हों नहीं लिखी है तो आपका जो correct option होगा option number 3 हो जाएगा यानि only 3 लेकिन डियू ने इस question को option number 1 दिया गया है यानि कि उन्होंने क्या दिया है उन्होंने दिया है कि टोबा टेक चन नहीं लिखी है जबकि ऐसा नहीं है टोबा टेक चन जो लिखी है सादत हसन मंटू की ही है तो आप इस question को challenge भी कर सकते हैं अब बढ़ेंगे question number 49 की तरफ who is the author of composition रन विच धन्ना रन विच धन्ना रशना का रशना का रशनाकार कौन है option है प्रोफेसर मोहन सिंग बुलेशा, कुश्वन सिंग अवतार सिंग पाश यह पाश तो दोस्तो इसका जो सही option है वो आपका option है option number third यानि कि कुश्वन सिंग कुश्वन सिंग ने ये लिखी है बढ़ेंगे question number 50 की तरफ which of the following is are not the work of प्रोफेसर मोहन सिंग पंजाब दे दरिया कमबाडी कलाई निकरब यह वाद जीवन तो यहाँ पर पूछा गया है not the work of प्रोफेसर मोहन तो दोस्तों not the work पूछा गया है और यह जो है यह आपका option number 3rd जो है यानि के 3 and 4 option number 3 and 4 जो है यानि के निकरब और हवाद जीवन बाकी कमबाडी कलाई और पंजाब दे दरिया इन्हों ने ही लिख ही है अब बढ़ेंगे question number 51 की तरफ a child is not able to understand that a roll of clay can have the same amount of clay as it had when it was made from a ball of clay what kind of limitation in thinking is the child showing एक बच्चा यह नहीं समझ पा रहा है कि मिट्टी के एक रोल में उतनी ही मिट्टी हो सकती है जितनी मिट्टी के एक गोले से बनाई गई है बच्चा सोच में किस तरह की कमी दिखा रहा है ability to think hypothetically ability to think abstractly या ability to conserve या object permanence तो दोस्तो इसका जो correct option है वो आपका option number third हो जाएगा बच्चा conserve नहीं कर पा रहा है conserve का मतलब जैसे एक आपका square है और इससे बना दिया गया एक rectangle same तो ये conserve नहीं कर पा रहा है कि ये same length होगी इसकी जितनी square की है उतनी ही यानि कि इन दोनों का perimeter same होगा बच्चे ये conserve नहीं कर पा रहा है यानि कि सनक्षित करने का शमता उसमें नहीं है तो option number third इसका correct हो जाएगा option number 52 में ये बोले गया है which of the following is या our correct statement अब चार option आपके सामने है neuron is the basic unit of our nervous system neuron are specialized cell which possesses the unique property of converting various form of stimuli into electrical impulses nearly 12 billion neuron are found in human nervous system the genetic material of the neuron is not stored inside the nucleus हिंदी में भी देख लेते हैं दोस्तों option और फिर चलते हैं अपने explanation की दरफ ये आपकी statement हिंदी में दे रखिए और फिर तो दोस्तों इसका जो correct option है पहली statement जो है neuron जो है basic unit होती है बिल्कुल ठीक है दूसरी है कि इनमे specialized cell होते हैं वो भी ठीक है third statement है कि ये लगबग 12 billion के अंदर होते हैं ये भी ठीक है लेकिन इनमे genetic material of the neuron is not stored inside the nucleus जबकि ऐसा नहीं है nucleus के अंदर होता है आपका DNA प्रेजेंट होता है तो ये statement कर लाते तो पहली तीन ही statement ठीक है और ये आपका option number जो है third में मिल पा रहा है option number third इसका सही हो जाएगा 53 में चलते हैं अब uni और one factor theory of intelligence two factor theory of intelligence theory of primary mental abilities hierarchical model of intelligence ये last है structure of intelligent model तो दोस्तों ये question आपके लिए बहुत ज़्यादा important है अगर आप B8 की preparation कर रहे हैं तो ये आप note ज़रूर कर लें या से जैसे uni factor जो theory दी थी वो दी थी Albert B9 या उसको कहते हैं one factor theory Albert B9 ने दी थी इनका पूरा नाम Albert B9 है option number 5 और उसके बाद two factor theory जो दी थी वो दी थी Charles Spearman ने option number 3 और जो theory of primary mental abilities जो है वो दी थी Lewis Thunstone ने और hierarchical model of intelligence जो दिया था वो दिया था Jensen ने Jensen ने और उसके बाद structure of intellect model जो दिया है वो दिया है गिलफर्ड ने तो ये बनेगा आपका और इसी के कारण इसका जो correct option हो जो गया वो option number हो जाएगा second a का fifth, b का third, c का second, d का first and e का fourth आप इसको note जरूर कर लें question number 54 which of the following does या do not come under primary social group यानि के जो प्रात्मिक, समाजिक, समू के अंतरगत इसमें से कौन नहीं आता है family, friend, school, village तो दोस्तो family तो primary social group होता है और आपका friends भी primary और village भी लेकिन school जो होता है वो secondary चलाता है तो option number third इसका correct हो जाएगा अब बढ़ेंगे question number 55 में which of the following term is true about concept of communalism संपरदाइक ता कि अवधारणा के बारे में निम्रिखिस्त में से कौन सा शब्द सही है चार option आपके सामने ये दिये हुए है it is not about politics but about religion या यहाँ पर दोस्तों ये पूछा गया है कि true कौन सा है तो ये तो गलत हो जाएगा politics it is present all around the world in similar manner नहीं सब जगा अलग-अलग हो सकता है communalism इंडिया में अलग हो सकता है किसी और country में African countries में अलग हो सकता है आपकी जो Australian countries है महां अलग तरीके से हो सकता है तो ये सब जगा similar नहीं होता है different different manner में हो सकता है it is deeply related to personal faith of an individual and is very subjective तो दोस्तों ये भी गलत थी है it constructs large and diverse group which is singular and homogeneous in nature ये ठीक है दोस्तों कि क्या होता है large diverse group का एक diverse अलग-अलग जो होती है उनका एक group होता है जो homogeneous होता है nature में तो ये इसका fourth से हो जागा है ये बड़े और विवित समुग का निर्माण करता है जो पिरकृति में एक वचन और समुरूप होता है अब बढ़ेंगे हम next 56 में which statement is या are about the national health policy true बदाना है कि कौन सी इसमें ठीक है increase the health expenditure by government as percentage of GDP from the existing 1.15 to 2.5 by 25 दोस्तों यहाँ पर हमें true बताना है लेकिन यह जो पहला वाला है यह आपका सही है यह statement बिलकु ठीक है पहली वाली आपकी यह हो गई आपकी सही जो second है increase life expectancy at birth 67.5 to 70 by 2020 दोस्तों यह statement अगर ठीक हो जाता अगर यह 2022 की जगा 2025 देज़ता यहाँ पर 2025 होना चाहिए था तो इसलिए second वाली statement आपकी होगी गलत second statement आपकी होगी गलत जो third statement है कि D.A.L.Y. index as measure of burden of disease and its trend by major categories by 2025 दोस्तों यह statement भी आपकी गलत है क्योंकि यह 22 नहीं यहाँ पर होना चाहिए था यहाँ होना चाहिए था एक्च्छल में 22 25 नहीं होना चाहिए था तो यह सही हो जाती और यह जो है आपका reduce new natal mortality to 16 and still birth rate to single digit by 2025 यह statement आपकी ठीक है यानि कि आपकी दो statement ठीक निकल कहीं यहाँ से पहली और चौती और पहली और चौती जो मिल पार ही है वो option number third में है तो option number third इसका सही हो जाएगा अब बढ़ेंगे हम इंडियन रेलवे is an example of which of the following business organization भारतिय रेलवे निमलिखित में से किस वेवसाईग संगटन का उधारन है तो दोस्तों यह है आपका departmental undertaking विभाग यह उपकरम option number third इसका सही हो जाएगा 58 में चलते हैं which one of the following statement is your art appropriate in case of economic environment of a business money supply in economy internal and external public and debt plan outline private and public sector rate of saving and investment volume of import and export of different item life expectancy population shift money supply in the economy agriculture and industrial population trend rate of saving and investment तो दोस्तों यहाँ पर हमें क्या बताना है कि which one of the statement is the appropriate in case of appropriate बताना है यानि कि कौन सी हाँ पे ठीक होगी विवसाई के आर्थिक बातवरण के मामले में निमली खित में से कौन सा कथन उप्यूक्त है अब यह चार स्टेटमेंट है अब इसके अकोडिंगली जो करेक्ट आप्शन होगा दोस्तों 57 का जो करेक्ट 58 का जो करेक्ट आप्शन हो जाएगा वो आप्शन नमबर वन ही हो जाएगा पहली स्टेटमेंट भी ठीकती और दूसरी भी ठीकती और चौती भी ठीकती अब तीसरी स्टेटमेंट आपकी घलत है और यह अप्शन नमबर वन हो जाएगा फिर बढ़ेंगे 59 में दूसरी अप्शन नमबर वन हो जाएगा लदान बिल 60 में चलते हैं अब जो किसी विविशाई की दिन परति दिन की गटी वीदियो में भाग नहीं लेता है डैश की रूप में जाना जाता है निशक्रिय भागिदार, सक्रिय भागिदार, एस्टोपेल दुआरा भागिदार, या लाब बागिदार तो दोस्तो इसका जो वो कहलाता है dormant partner या इसको एक और नाम से जाना जाता है उसका नाम है sleeping partner sleeping partner ये active नहीं रहता है इसलिए इसको dormant या sleeping partner के रूप में जाना जाता है आप question number 60 के बाद 61 में चलते हैं what will be the what will come next in series अगले में क्या आएगा तो दोस्तों देखते हैं 2, 1, फिर 1 by 2 फिर 1 by 4, फिर 1 by 8 आप यहां से सीधा देख पा रहे हो पहले है 2, फिर है 1 और फिर है 1 by 2, और फिर है 1 by 4 और फिर है 1 by 8 तो 2 यहां half हुआ फिर 1 का half हुआ 1 by 2 और फिर 1 by 2 का भी half हुआ 1 by 4, कैसे होगा 1 by 2 का भी 1 by half तो यह 1 by 4 आगिया और 1 by 4 का जब half करोगे तो 1 by 8 आएगा तो आंसर क्या होड़े हैगा 1 by 8 का भी half तो half जब करोगे तो कितना आएगा 1 by 16 1 by 16 is the correct option अब बढ़ेंगे हम next question की तरफ next question देखते हैं next question में क्या बोला गया है fill the blank fill the blank in the middle of the series k c d k c d अगला है l e f पिर है m g h पिर है dash फिर है o k l तो cake यहां से आप देख पारें दोस्तो c के बाद d d के बाद e आएगा फिर f आएगा f के बाद आता जी तो g ये रहा और h ये रहा तो इसका मतलब यहां आएगा i और j और फिर j के बाद आता k l ये मिल पार आपको अब ये कि स्टेट उससे पहले एक ढूंडना है और ढूंडने की भी जरूरत नहीं है अगर आप i j निकाल पा रहे हैं तो i j सिर्फ दो option में है ये कट जाएगा और ये कट जाएगा आप इसमें देख लेना है पहला और तीसरे में से कौन सा ठीक होगा आप ये देख पा रहे हैं k के बाद आता है l l के बाद आता है m तो m के बाद क्या आएगा m के बाद आएगा n तो n i j यानि कि option number इसका third हुज आएगा सही अब बढ़ेंगे question number 63 में select the correct pattern of symbol in the blue sequence of symbol तो ये pattern आपको नजर आ रहा है थोड़ा से मैं यहाँ zoom किये देता हूँ इस चीज को ये pattern आप देख पा रहे हैं तो पहले हैं आपर दो triangle है ये दो triangle और फिर beach में था आपका square जो beach वाला है वो next बार दोनों side में लग गया अपकी बार ये जो circle है ये बीच में था तो circle दो बार आ गया दोनों side में आपकी बार ये है आपका side में बीच में तो ये एक इधर side आ गया इधर भी ये side आनी थी तो आपका option number क्या हो जाएगा मतलब option number इसका one ठीक हो जाएगा ये वाला इसके बाद दोस्तों हम बढ़ेंगे 64 में find the word that names are necessary part of underline word faculty अब faculty जो बोलते हैं faculty meeting hall faculty audio visual ed faculty teachers ये faculty textbook तो आप ये regular basis पे भी जानते हैं कि faculty teachers होता है तो यहाँ पर teacher is the correct option हो जाएगा faculty teachers फिर उसके बाद 65 identify the value of x, y and z in the blow box 4, 6, 4, 5, 6 16, 20, 24 उसके बाद 416, 520, 624 और z तो दोस्तों यहाँ पर ये एक बढ़ रहा है फिर 5 से 6 तो 6 से आएगा यहाँ पर 7 अब 7 सभी option में तो ठीक है अब आगे बढ़ जाते हम यहाँ से ये 4 बढ़ रहा है फिर यहाँ से ये 4 बढ़ लाए तो यहाँ से भी ये 4 बढ़ेगा तो यहाँ आजाएगा 28 और 28 सिर्फ ए की option में है option number 3 बाकि आपको चेक करने की ही जरूरत नहीं है अगर आप फिर भी चेक करना चाहिए तो चेक कर सकते है difference लेकर add कर लेंगे तो Z आजाएगा आपका 7 to 8 7 to 8 तो correct option है आपका option number 3 उसके बाद 66 में what will be the measure of the acute angle form between the hour end and minute end at 6.45 am 6.45 में acute angle कितना बनेगा तो जब इस type से question आए तो आपको एक formula याद रखना है कि angle बराबर angle is equal to 11 by 2 into minute यानि कि 11 by 2 को minute से करेंगे multiply और 30 को करेंगे h से और इन दोनों का ले लेंगे आप magnitude magnitude ले लेंगे इन दोनों का तो यहाँ पर 11 by 2 और minute है आपका 45 और यह है 30 और 6 बज रहे थे 45 minute थे तो 45 लिख दिया और 6 घंटे थे 6 बज के 45 minute और 6 लिख दिया जब इसको solve करेंगे दोस्तों तो solve करने के बाद यह आएगा 247.5 और यह आएगा 180 माइनस कर लेंगे माइनस करने पर आएगा 67.5 और 67.5 जो है आपका option number 3 में है तो option number 3 इसका सही हो जाना है आप बस formula याद रखें formula की base पर आप इस question को असानी से solve कर पाएंगे अब बढ़ेंगे question number 67 में select the option in which the number share the same relationship as that share by the given pair तो दोस्तों 9 से बन रहा है 64 9 से बन रहा है आपका 64 तो अब 9 से 64 कैसे बन रहा है थोड़ा दिहान से देखेंगे 64 होता है 8 का square तो 9 में से एक कम करेंगे 9 minus 1 करेंगे तो आज जाएगा आपका 8 और 8 का square करेंगे तो वो यह आ रहा है next वाला तो यह relation है यानि को पहले में पहले में से एक minus करना और फिर उसका square कर लेना है अब square देखते हैं कौन-कौन से उप्शन में सबसे पहली बात तो हम यहाँ से square से eliminate कर पाएंगे कि 42 किसी का square नहीं होता तो option कर जाएगा 20 किसी का square नहीं होता ये भी कर जाएगा, लेकिन फिर भी हम इसको ऐसे कर लेंगे, option number इसका 1 ठीक हो जाएगा लेकिन इसका अगर हम फिर भी करना चाहे तो 8 और 49 कैसर है एक दूसरे से link, 8 में से minus करो 1, तो कितना आएगा 8 minus 1 करोगे तो या आएगा 7, और 7 का square करोगे या आएगा 49, तो ऐसे link हो जाएगा फिर बढ़ेंगे question number 68 में direction in this given below is given statement followed by two conclusion, number 1 and number 2, you have to assume everything in the statement to be true then consider the two conclusion together and decide which of them logically follows beyond a reasonable doubt from the information given in the statement, यानि के हमें statement दी हुई है और पूरी statement को हमें ठीक मालने ना है और ठीक मालने के बाद दो conclusion दी हुए है दो उन्हों conclusion पर हमें बदाना है कि कौनसी conclusion follow करेगा तो statement है the TV program, telecast especially for women are packed with a variety of receipts and household agent a major portion of magazine for women also contain the item mentioned above अब option conclusion में है women are not interested in other thing तो ऐसा तो कहीं लिखावाई नहीं था कि women कहीं और interested नहीं होती है तो पहला conclusion आपका गलत हो जाना है दूसरा है और अबरेज उमन प्राइमरी इंट्रेस्ट लाइज इन होम and especially in the kitchen ये बिलकुर ठीक है इसके coding कि जो अबरेज वोमन होती है वो इंट्रेस करती है किसके घरों में और especially kitchen में तो सिर्फ second statement है वो फोलो कर रहा है तो option number second इसका ठीक हो देगा हिंदी में आप question इस तरीके से देख पाएंगे यहाँ पर यह है और फिर statement आपकी यह होगी conclusion अब बढ़ेंगे question number 69 में दोस्तो यह थोड़ा सा tricky question है लेकिन बहुत अच्छा question यहाँ पर दिया हुआ है person A said to lady in a car the only daughter of the brother of my wife is the sister-in-law of brother of your sister how the husband of the lady is related to person A एक विक्ती ने कार में बैठी एक महिला से कहा मेरी पतनी के भाई की इकलोती बेटी तुमारी बेहन के भाई की साली है महिला का पती A विक्ती से किस परकार सम्मंदित है अब चार option आपके सामने maternal uncle, uncle, father यह सनिलो तो दोस्तो हम इस question को बहुत अच्छे से थोड़ा सा detail में solve करेंगे क्योंकि यह question बहुत अच्छा पूचा गया यहाँ पर सबसे पहले हम पीछे से एक अनूपम है तो अनूपम को मैं लिख देता हूँ A अनूपम को मैं लिख देता हूँ A N U P A M अनूपम उसके बाद उसकी वाइफ की बात की गई है तो वाइफ होगी उसकी जाहिर सी बात है और वाइफ के भाई की बात की गई हाँ पर आप देख पाएंगे मेरे पतनी के भाई की मेरे पतनी मतलब अनूपम की पतनी और उसके भाई उसके भाई होगा कुछ हैं ही पर तो उसका brother कि इकलोती बेटी तो brother की इकलोती बेटी हुई daughter अच्छा दोस्तों यहाँ पर यह statement आई है कि इकलोती बेटी की बात की गई है यानि कि यह सिर्फ इकलोती बेटी है बाकी son हो सकता है only daughter यह a said to be lady the only daughter of brother of my wife तो lady से कहा lady से क्या कहा lady से ही कहा कि यह lady हो गई कि उसकी तो बेहन है यानि कि उसकी sister lady की sister के भाई उसका भाई मतलब bro हो गया कि इकलोती sister in low है यह अब sister in low तो नहीं हो सकती है यानि कि साली तो नहीं हो सकती यह जो daughter है यह वली जो daughter है जिसकी मैं अलग पैंसे मैं दिखा जिता हूँ यह जो daughter है यह सिर्फ single daughter है only daughter है तो यह इसकी इसकी साली तो नहीं हो सकती definitely तो क्या होगी हम इसको लेके चलेंगे sister उन्हों यानि के भावी लेके चलेंगे तो ये क्या होगी इसकी भावी अच्छा भावी कैसे होगी क्योंकि वो क्या होगा इसका इसका भाई होगा इसका भी एक भाई होगा जिसके साथ इसकी क्या हुई होगी married हुई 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 तो ये इसका husband हुआ हुआ तो एक तरीके से जो daughter जो हुई lady की जो daughter हुई वो एक तरीके से क्या हुई ननद कहते हैं शायद तो ननद हुई ब्रादर जो हुआ lady का जो brother हुआ उसका husband हुई है daughter का और तो इस तरीके साब यहां से relation निकाल पाऊगे कि यह जो brother है अनुपम की wife के भाई का क्या हुआ दामाद हुआ तो इस तरीके से आप wife का भी दामाद हुआ और इसका जो husband है किसकी lady का husband है उसका relation मदाना है अनुपम के साथ तो brother brother जो है जो इसका husband है lady का वो अनुपम का भी क्या होगा दामाद ही होगा इस तरीके से देखेंगे इस question को हम थोड़ा सा tricky है फिर भी आपको कोई doubt आए तो आप हमें comment box में पूस रखते हैं हम वहाँ आपको explain कर देंगे तो option 4 इसका ठीक हो जाए गया दामाद होगा सबसे पहले हम ने इस question में क्या किया दोस्तो दो अलग-अलग statement को एक जगा connect किया है connect करने को ही इस question में important यही था कि इस question को हम connect कर पाएं दोनों statement के तो यह थोड़ा सा time consuming question था ऐसे question अगर paper माएं तो आपको avoid करने चाहिए क्योंकि यह question आपके paper में time ज़ादा ले लेते हों फिर आगे वाले question आप छोड़ देते हैं अगर आप due entrance की preparation कर रहे हैं तो आप हमारे channel पर अगर नए हैं तो please आप हमारे channel को subscribe ज़रू करें और आने वाली due की videos के लिए bell icon को भी ज़रू दबाएं अब बढ़ेंगे हम next question की तरफ village q is the north of village p and village r is the east of village q and village s is the left of village p in which direction is the village s with respect to village r तो दोस्तों यहां से हम इस तरह के से लेते हैं को यह एक point मैंने ले लिया जो village p है यह village p ले ले लिया मैंने village r जो है q जो है, वो north में हो यानि के उपर की side है तो यह q होगी आपका और जो r है वो कहा है, east मैं है east आपका इदर होगा तो यह होगा आपका r और जो village s है वो p के left में है, यानि के इदर है, कहीं पर तो पूछ रहा है तो यह पूछ रहा है आपसे कि in which direction is village as with respect to our तो यह होगा यह direction तो यह आपका क्या होगा North South, East, West तो यह हो जाएगा आपका option इसका हो जाएगा Southwest यहाँ साब देख पाएंगे Southwest इसका correct option हो जाएगा यहाँ से यह Southwest आएगा यहाँ से तो option number second इसका correct हो जाएगा अब बढ़ेंगे question number 71 में match करना है यहाँ पे दिल बोले हडिपपा, फ्रिकी अली, गोल्ड, सालक हडूस और दंगल तो दंगल जैसे कि आपको मालूम ही है दंगल जो थी यह wrestling के उपर थी तो option number दंगल का हो जाएगा second फ्रिकी अली जो थी यह आपकी गोल्ड के उपर थी जिसमें नमाजदीन सिद्धी की ने रोल निभाया था तो यह आपका हो जाएगा four और दिल बोले हडिपपा जो है यह option जो है वो cricket के उपर बेशती तो यह हो जाएगा आपका fifth गोल्ड जो है option C जो है यह hockey के उपर थी और फिर साला खडूस जो है वो आपकी जो है D option जो है वो third option हो जाएगा यानि के boxing के उपर तो इसलिए question number इसका second option ठीक हो जाएगा 72 में चलते हैं which of the following option is यह our correct statement Orion is a constellation that we can see in winter at midnight Orion is also called hunter it has five star series the brightest star in the sky is visible near Orion Orion एक तार मंडल है जैसे सर्जों में हम मध्य रात्री में देख सकते हैं तो दोस्तों ये पहली statement तो बिल्कुल ठीक है Orion को शिकारी भी कहते हैं ये भी ठीक है यानि के second statement भी ठीक है लेकिन इसमें पांच तारे नहीं होते हैं यहाँ पे लिखे हैं इसमें पांच तारे होते हैं पांच नहीं होते हैं बलके कितने होते हैं साथ होते हैं, इसमें साथ, तो ये थर्ड स्टेस्टमेंट आपकी घलत हो देगी, और चौथी आकाश का सबसे चमकिला तारा सीरियस और यो उनके निकट दिखाई देता है, ये भी ठीक है, यानि के पहली दूसरी और चौथी स्टेस्टमेंट ठीक है, और ये आपका जाना जाता है अब बढ़ेंगे नेक्स कुशन में arrange the order of following planet by increasing the distance of planet from the sun तो सबसे पहले जो sun के पास जो होता है वो होता मरकरी फिर Venus फिर Earth फिर Mars फिर Jupiter फिर Saturn Uranus Neptune और फिर बाद में हुआ करता था Pluto जिसको आप हटा दिया गया है तो दोस्तो इसका जो सही option है वो option number आपका second हो जाएगा अब sun से दूरी मैं आपको लिखवा देता हूँ सबसे पहले हैं मरकरी उसके बाद है Venus फिर है आपका Earth और उसके बाद है Mars फिर है Jupiter मरकरी, Venus, Earth, Mars, Jupiter फिर है Saturn फिर यूरेनस और लास्ट है आपका Neptune तो यह आप याद रखेंगे 74 Who was the bronze medalist in archery at Tokyo Para-Olympic? शरत कुमार, अमानी लिखारा, हरविंदर सिंग या क्रिशना नारंग तो यह मिला था दोस्तों हरविंदर सिंग को option number 30 इसका ठीक हो देगा 2020 में यह first Indian बन गए थे आर्चरी में, Para-Olympic में medal जीतने वाले, first Olympic first Indian to win a medal in archery at Para-Olympic अच्छा, शरत जो है, पहला option जो है, इन्होंने bronze जीता, Tokyo 2021 के अंदर Tokyo High Jump के अंदर, इन्होंने जीता, High Jump और, अवानी लिखारा जो है, यह जो second है, यह बहुत important है, आपके paper के लिए यह first Indian है, first Indian woman है, first Indian woman to win, two Paralumpic, two Paralumpic medal, यानि के इन्होंने दो Paralumpic medal जीता है और पहली Indian बन गई थे है, दो Paralumpic जीतने वाली किस में, 50 मीटर राइफल के अंदर और कृष्णा नागर जो है, option number 4 है इन्होंने परमोद भगत के साथ मिलकर, परमोद भगत के साथ मिलकर joint winner रहते हैं, पैरा बैडमिंटन में, 2021 के अंदर तो 2021 की current affair, 2022 में पूछी गई है at time of India, sport award, तोईसा ये बने थे, टोईसा के इंदर इसकी फुल फॉर्म में, times of India, times of India sport award, तोईसा तो इसे हम इन्होंने परमौत भगत के साथ मिलकर joint winner ये रहे थे अब बढ़ेंगे question number 75 में Which statement is true among the following The ratio of length to height width of flag is 3 ratio 2 आगे है The ratio of length to the height width of flag is 2 ratio 3 या फिर आगे है The ratio of length to the height width of the flag is 3 ratio 3 ये लास्ट option है The ratio of length to the height of width of the flag is 4 ratio 3 तो दोस्तों जो फ्लाइग होता है हमारा इसकी जो length होती है वो जेतनी भी होगी वो तीन गुना जैसे उसकी तीन होगी और वो आपकी ब्रेथ होगी 2 यानि के तीन ratio 2 में वो लिए जाएगा तीन ratio 2 में तो आई आप याद रखेंगे option number 1 इसका correct हो जाएगा फिर बढ़ेंगे next question which of these revolt took place against a great system of Mughal इन में से कौन सा विद्रो मोगलों की क्रिशी वेवस्था के खिलाफ हुआ है जाट रिवोल्ट शत्नामी रिवोल्ट नागा रिवोल्ट यस साम यांसी रिवोल्ट तो दोस्तों इसमें जो जाट रिवोल्ट है और नागर रिवोल्ट है ये दोनों जो सतनामी और जाट रिवोल्ट जो है ये जो हुए थे ये हुए थे इन दोनों के अगेंस्ट तो option number second इसका ठीक हो जाएगा अच्छा जाट रिवोल्ट कब हुआ था ये हुआ था आपका 661669 AD में और गोकुले इसके लीडर थे गोकुले गोकुले ने इसको लीड किया था सतनामी जो था सतनामी रिवोल्ट जो है ये आपका हुआ था 1672 में अब बढ़ेंगे question number 77 में two statement are given below statement one हर्याना emerges the most successful team at the Kelo India Youth Games 2021 statement two a total of 25 team from all state and union territory of India took part in Kelo India Youth Games Hindi भी पढ़ लेते हैं और Kelo India Youth Games 2021 में हर्याना सबसे सफल टीम के रूप में उबरा गथन दो है भारत के सभी राज्जो और केंच शासिप परदेशों की कुल 25 टीमों ने Kelo India Youth Games 2021 में भाग लिया सबसे पहली बात दोस्तों यहाँ पर कि ये 25 टीम नहीं थी ये टोटल 2021 में 36 टीम थी तो statement 2 तो गलत हो जाना है और हर्याना नहीं सबसे जादा medal जो जीते थे वो हर्याना ही नहीं जीते थे उसके बाद आता है आपका महरास्ट का नंबर लेकिन option जो दिया है डियू ने वो दिया है option नंबर 2 यानि कट्थन 2 को सही माना है और कथन 1 को गलत माना है आप इस question को challenge भी कर सकते हैं कथन 1 सही होगा जबकि कथन 2 गलत हो जाना है क्योंकि 25 टीम तो कभी भी नहीं थी 36 टीम थी तो पहला option तो मतलब कथन 2 तो पक्का गलत है इसमें ताग option नंबर 1 इसका सही होगा जाना है 78 में चलते हैं अब Who won gold medal in the event of weightlifting under men's 67 kg category in 2022 World Athletic Championship recently had in Oregon हाली में Oregon में आयोजित 2022 में विश्व Athletic Championship में पुरिशों की 67 kg वर्ग के तहत भारो तोलोन की घटना में सोन पदक किसने जीता तो ये लालरी नूंगा जेरेमी जो है 19 साल के इन्होंने ये जीता है option नंबर 3 इसका correct होगा दोस्तो ये मात्र 19 साल के है जब ये जीता इन्होंने और ये कहां के है ये है आपके एजोल मिजुरम मिजुरम के ये रहने वाले है अब बढ़ेंगे next 79 में इन दे लाइट अफ नेशनल एडुकेशन पॉलिसी 2020 टू स्टेटमेंट आर गिवन बिलो नेशनल करिकूलम फ्रेमवर्क फो टीचर एडुकेशन जिसको हम न्सी फ्टी बोलते हैं बिलली स्टेटमेंट बिल्खोग ठीक है दोस्तों दूसरे स्टेटमेंट है नेशनल करिकुलर फ्रेमवर्क फोर स्कूल एजुकेशन जिसको हम N.C.F.S.E. 2020-21 फ्रेम बाइ नेशनल काउंसिल फोर टीचर N.C.T.E. N.C.T.E. in consultation with the National Institute of Educational Planning and Administration नीपा यहाँ पर यह नीपा नहीं है यहाँ पर यह N.C.R.T. ही होना चाहिए था तो नीपा यहाँ पर नहीं होगा तो option जो statement 2 है यह आपके गलत हो जानी है तो statement 1 ठीक है दोस्तों और statement 2 गलत है और यह मिल रही है आपको option number 1 में तो option number 1 इसका सही हो जाएगा दोस्तों इस video के हम last question में यानि के इस question paper के last question में आगए अब चलते हैं vitamin को हमें match करना है कौन से vitamin किस कौन से vitamin से कौन सी बिमारी होती है vitamin A से क्या होता है vitamin A से होता है blindness हो जाती है vitamin A से होकर blindless यानि के fourth और fourth सिरफ दो option में तो एक option तो कड़ जाएगा और ये भी कट जाएगा विटामिन B से आपका होता है बैरी बैरी रोग यानि के इसका जो करेक्ट होगा वो B का सेकेंड ही हो जाएगा तो आपका option number 1 इसका सही हो जाएगा विटामिन C की वज़े से जो होता है वो आपका इसकरवी हो जाता है जो की बिल्कुल ठीक दिया हुआ है और विटामिन D की वज़े से हो जाता है रिकेट्स रिकेट्स होता है विटामिन D की वज़े से अब इसके बाद हम यहाँ पर कुछ important terms जरूर जान लेते हैं विटामिन A का जो नाम होता है विटामिन A का scientific जो नेम होता है वो होता है Retinol Retinol यहाँ पर spelling गलत हो गई है Retinol और विटामिन C जो है यहाँ पर विटामिन C का जो नाम होता है Ascorbic Acid होता है Ascorbic Acid उसके बाद विटामिन D जो है विटामिन D जो है केलसी फेरोल कहलाता है विटामिन E जो है ये कहलाता है आपका टोको फेरोल और ये जो विटामिन के जो होता है ये कहता है विटामिन के ये कहलाता है यहां पर जो दोस्तों विटामिन B की बात की गई है विटामिन वो जो B है वो थ्यामीन है विटामिन B1 की विजिस होता है आपका बैरी बैरी जो रोक है वो होता है विटामिन B1 की वेज़े से और विटामिन B1 का जो नाम है विटामिन B1 का जो नाम है वो है आपका थ्यामीन इसमें भी दोस्तों विटामिन A, विटामिन D, विटामिन E और vitamin A fat soluble होते हैं बाकि water soluble होते हैं तो I hope आपको दोस्तों ये question समझ आ गए होंगे फिर भी अगर आपको कोई doubt हो तो आप हमें comment box में ज़रूर पूछ सकते हैं अगर आप DUBA entrance question paper का ये PDF पाएना चाहते हैं तो आप हमारे telegram पर जुड़ सकते हैं कोई आपको मिल जाएगा अगर आप DUBA entrance की preparation कर रहे हैं तो आप हमारे channel को subscribe जरूर करें और आने वाली videos के लिए बाइल आइकन को भी जरूर दबाएं अगर video पसंद आई हो तो अपने दोस्तों में share जरूर करें और like करना न भूले video में लगतार बरे रहने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया